Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Biodiversity Science. आज हम पढ़ेंगे different between xylem and phloem, यानी Xylem और phloem क्या होते हैं, पौधों में Xylem और phloem की क्या काम होता है, क्या कार्य होता है, ये पढ़ेंगे हम। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग Xylem से। तो Xylem क्या होता है? It conducts water and minerals from roots to leaves, यानी जड़ से, ठीक है, पौधों के जड़ से ये क्या करता है, मिनरल्स और वाटर को कलेक्ट करता है और उसे लीफ तक पहुंचाता है। ये Xylem का काम है। सेकंड पॉइंट है इसका, it is composed of mainly dead elements, यानी ये जो इसकी जो पूरी बनावट होती है, जो रूट से ये मिनरल्स और वाटर को कलेक्ट करके लीफ तक पहुंचाता है, इसकी जो पूरी बनावट है, कंपोजिशन है इसकी, ये डेड एलिमेंट से है। थर्ड पॉइंट है इसका, ट्रांसपोर्ट इन यूनिडायरेक्शनल, यानी इसकी जो ट्रांसपेरेंट होती है, यानी ट्रांसपोर्ट करने का जो माध्यम होता है इसका यूनिडायरेक्शनल होता है, यानी सिंगल डायरेक्शन। यूनिडायरेक्शनल का मतलब होता है सिंगल डायरेक्शन, यानी एक सिंगल डायरेक्शन में ये ट्रांसपोर्ट करता है। फोर्थ पॉइंट है इसका, it has four types of cell, यानी इसके पास चार टाइप्स के सेल होते हैं। पहला सेल होता है ट्रेकाई, दूसरा होता है वेजल्स, तीसरा है xylem parenchyma, fourth xylem fibre. ये हो गया Xylem के बारे में। अब देखते हैं हम लोग phloem का क्या काम। तो phloem का काम क्या होता है? It conducts food from leaves to all part of the plant, यानी ये क्या करता है, प्रकाश संश्लेषण से भोजन बनाता है। और भोजन कहाँ बनता है? उसकी पत्तियों में, जो स्टोमेटा होते हैं, छिद्र पोर्स होते हैं, वो भोजन को इकट्ठा करता है वहाँ पे, ठीक है। और उसके बाद वो पौधों के हर पार्ट में भेजता है। तो इसका काम ये हो गया कि भोजन लेता है लीव्स के द्वारा और फिर इसे भेजता है पूरी बॉडी में। ये phloem का काम हो गया। सेकंड पॉइंट है इसका, it is composed of mainly living elements, यानी इसकी जो पूरी रचना है, बनावट है, ये लिविंग एलिमेंट्स के से होता है। प्रकाश संश्लेषण करता है और उसके बाद ये भोजन बनाता है और पूरे सिस्टम में ये भेजता है। तो ये लिविंग एलिमेंट्स से कंपोजिशन है इसका। तीसरा पॉइंट है इसका, ट्रांसपोर्ट इज ए बाई डायरेक्शनल, यानी इसका जो ट्रांसपोर्ट है वो बाई डायरेक्शनल है। उसका यूनिडायरेक्शनल था यानी सिंगल डायरेक्शन, इसका अपोजिट डायरेक्शन होता है, यानी दोनों तरफ से ये काम कर सकता है अपना। फोर्थ पॉइंट है, it has four types of cell, इसके भी चार टाइप के सेल होते हैं। पहला phloem फाइबर्स, सेकंड है सिव ट्यूब्स, थ्री थर्ड है कैम्पिनियन सेल्स एंड फोर्थ है phloem पैरेन्काइमा। तो ये हो गया phloem के बारे में। तो आपको आई होप गाइस आपको अच्छे से समझ में आया होगा कि Xylem और phloem के बीच में क्या फ़र्क है और Xylem का काम क्या है और phloem का काम क्या है। अगर अच्छा लगे वीडियो तो please subscribe my channel. Thank you.